हेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल टेक्निकल सोन वर्ड में दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ SBI में अगर आपका एकॉंड है तो पेन कार्ड आप कैसे लिंक कर सकते है अपने इंटरनेट बैंकिंग के जरिए तो दोस्तों आप लोग को जो एक नई अपडेट आ चुकी है ये पहले से भी अपडेट थी तो मैं आपको जो आज बताने वाला हूँ SBI में अगर आपका एकॉंड है तो आप पेन कार्ड को कैसे लिंक कर सकते है अपने बैंक एकॉंड के साथ इंटरनेट बैंकिंग से ये जानने के लिए मेरे वीडियो में बने रही है मैं हूँ सोनो एमद आप देखने मेरा चैनल टेक्निकल सोनो वर्ड दोस्तों वीडियो पसंद है तो मेरे चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए लेकर चलता हूँ अपने मुवाइल की स्कीन पर बहें पर बताते हैं फिर मिलते हैं आपको तो हैलो गाईज आचुके अपने मुवाइल की स्कीन पर देखिए यहाँ पर आपको गूगल क्रॉम ओपेन कर लेना है ठीक है और यहाँ पर आपको टाइप करना है sbi.com ठीक है sbi online जैसे यहाँ पर टाइप करते हैं तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा आपके सामने खुल ठीक है तो इस पर क्लिक करना है सबसे पहले वाले option पर आपको जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर फिर से कुछ ऐसा option आएगा आपको three dot पर क्लिक करके desktop side में open कर लेना है यह website को ठीक है और इसमें देखिए यहाँ पर प्रोशनल banking का जो option आता है तो अपना user id password डाल के login कर लेना है ठीक है दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ अगर इसी तरीके की प्रोशनल banking या कोई सी भी banking से जोड़ी वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को ज़रू subscribe कर लेना और उस वीडियो को like कर देना अगर आपको अच्छी लगे तो य जैसे आप continue to login पर क्लिक करते हैं यहां पर user id password डाल के आपको login कर लेना आपने bank account के अंदर जो भी आपका जो internet banking है उसके अंदर login हो जाना है आपको ठीक है यहां पर काफी सारे option कर लेना आपको जो काफी सारे option मिल जाते हैं तो रिश्टॉप साइड पर आपको जो open कर लेन उसका वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में बताइए मैं आपको लाने की पूरी कोसिस करूंगा वीडियो तो देखिए यहां पर जो एक option मिलेगा यह सब option को आपको कुछ नहीं करना यहां पर profile option मिलेगा ठीक है my account profile option पर आपको click कर देना है ठीक है जैसे आप इस पर click करते हैं तो देखिए कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा यहां पर एक जो है profile का option आएगा profile के option पर आपको click कर देना ठीक है जैसे आप इस पर click करते हैं तो यहां पर फिर कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा खुल के यहां पर देखिए मैं आपको दिखाद रहा ह pen register करके एक option है यहाँ पर pen register इस पर आपको click कर देना है ठीक है जैसे आप इस पर click करते हैं तो कुछ ऐसा interface आएगा यहाँ पर profile password डालके आपको submit करना है ठीक है तो देखिए दोस्तों मेरा जो है account के साथ जो pen card link है तो यह option यहाँ पर नहीं दिखाए ज़रा है लेकिन मैं बता की तरब से जो एक OTP आता है वो आपके mobile नमबर पर आएगा यहाँ पर डालको इसको submit कर देना है ठीक है और जैसे यहाँ पर pen card नमबर डालके submit करते हैं OTP डालके submit करते हैं तो आर तालिस घंटे के अंदर में आपका जो pen register हो जाएगा आपके bank account के साथ ठीक है आप इसी तर लाइक से रिलेटिव देखना पसंद है साई वीडियो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले इस वीडियो को लाइक कर दे और मुझे कमेंड मता यह वीडियो कैसे लगी चलो आज के लिए वस इतना ही मिलते है अगली वीडियो में तब तक लिए टैक के एंड वाई वाई